चलो प्यारे बच्चों, शुरू करते हैं हम लोग अपना सिनोनिम antonyms का प्रैक्टिस सेट। और हमें पता है कि हमारा अगर word power अच्छा है तो हम बहुत अच्छा इंग्लिश को कवर कर सकते हैं। एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं इंग्लिश से, सिनोनिम से, एंटोनिम से। तो अगर हमारा word power अच्छा रहेगा तो हम अच्छा खासा नंबर प्राप्त कर सकते हैं। आइए, हमारा जो पहला वर्ड है डिप्लोर। डिप्लोर का भाई मीनिंग पता होना चाहिए। चार ऑप्शन से इसका पर्यायवाची बताना है। तो भाई मैं आपको बार बार दोस्तों वीडियो में वर्ड्स बार बार रिपीट होंगे, इससे याद हो जाते हैं। और अगर आप डेली पढ़ते हो तो आपको आपको सारे वर्ड्स याद हो जाने हैं, ठीक है ना। अगर आपको ये लगता है कि सर मैं भूल जाता हूँ, मैं क्या करूँ, कोई बात नहीं, भूलना नेचुरल है, सभी भूलते हैं। बस आप रेगुलर अगर आप पढ़ाई करोगे तो आप कभी नहीं भूलोगे। डेप डिप्लोर का मतलब क्या होता है भाई? डिप्लोर का मतलब होता है निंदा करना। निंदा करना मतलब बुराई करना। तब इसका आंसर क्या होगा? तो चार ऑप्शंस में आंसर होगा बी, क्योंकि कंडेम का भी मतलब होता है निंदा करना, ठीक है। रिग्रेट का मतलब क्या होता है? रिग्रेट का मतलब होता है पछताना। इनडिफरेंट का मतलब क्या होता है भाई? देखो, डिफरेंट का मतलब होता है अलग, अलग। डिफरेंट का हिंदी अलग, इन लग गया इनडिफरेंट यानी एक समान। इनडिफरेंट का मतलब होता है एक समान, मतलब कोई ना ना खराब ना अच्छा, मतलब कोई फ़र्क नहीं पड़ता, एक समान। इनडिफरेंट का हिंदी है, वर्ड याद रखिएगा, आगे आएगा। और अपलॉड का हिंदी होता है प्रशंसा करना, ठीक है। तो डिप्लोर का मतलब क्या होता है? निंदा करना, बुराई करना, तो कंडेम होगा। ओके, नेक्स्ट, कैलस। कैलस का सिनोनिम बताना यानी पर्यायवाची, इसका मीनिंग पता होना चाहिए। चार ऑप्शंस दिए गए हैं, काइंड है, सिम्पैथेटिक है और सूटेबल है और इनडिफरेंट है। क्या हो सकता है आंसर भाई? तो कैलस का मतलब हमें पता होना चाहिए। तो कैलस का मतलब होता है एक कठोर व्यक्ति। कठोर का मतलब क्या होता है? जिसके अंदर सो कोई संवेदना ना हो, मतलब अच्छा बुरा कुछ नहीं, एकदम कठोर व्यक्ति है, है ना, किसी के लिए कोई दया भावना नहीं है, अच्छे में और बुरे में मतलब एक समान रहता है, कोई उसको फ़र्क नहीं पड़ता। तो कैलस का मतलब होता है सख्त या कठोर। तो अभी देखो मैंने प्यारे बच्चों अभी ऊपर बताया था एक वर्ड इनडिफरेंट यानी एक समान। कठोर आदमी क्या होता है, सख्त आदमी क्या होता है, उसको कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता है, वो हमेशा एक समान रहता है। उसको मारो पीटो या वो किसी को मारेगा पीटेगा या दया करेगा, उसको कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता, वो एक समान है हमेशा। तो ऐसे व्यक्तियों को कहते हैं इनडिफरेंट। तो प्यारे बच्चों इसका आंसर होगा डी। कैलस का हिंदी आप लिख सकते हो एक समान या सख्त, और इनडिफरेंट का भी हिंदी वही होता है संवेदनहीन, मतलब जिसके अंदर संवेदना ही ना हो, वो एक समान है, अच्छा बुरा कुछ समझ में नहीं आता उसे, ठीक है ना। तो डी। काइंड का हिंदी दयालु होता है, विलोम पूछता तो हम डी लगाए होते। सिम्पैथेटिक का मतलब होता है जिसके अंदर सहानुभूति हो, मदद करने की इच्छा हो, चाहत हो। और सूटेबल का हिंदी होता है उचित। तीन नंबर की बात करते हैं, वर्ड बार बार रिपीट होंगे, याद रखिएगा। एक्सोडस, एक्सोडस का मतलब आपको होना पता होना चाहिए। सिनोनिम बताना है यानी पर्यायवाची। एबंडेंस है, ट्रांजैक्शन है, डिपार्चर है और एंटिसिपेशन है। क्या हो सकता है भाई?
प्यारे बच्चों, पहले आपको इसका मीनिंग होना चाहिए, पता होना चाहिए। एक्सोडस का मतलब होता है विदाई या प्रस्थान। विदाई या प्रस्थान। प्रस्थान क्या होता है? जैसे आपने देखा होगा सिनेमा हॉल जब छूटता है तो सारे लोग जाने लगते हैं, तो इसे ही प्रस्थान कहते हैं। या जब ट्रेन आती है तो सारे लोग जाने लगते हैं, तो वो भी प्रस्थान है। या ट्रेन स्टेशन पर आती है तो चलो भाई अराइवल, लेकिन जब चली जाती है तो उसे प्रस्थान कहते हैं। प्रस्थान का मतलब होता है जाना। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो आपने सुना होगा एक वर्ड डिपार्चर। डिपार्चर का भी हिंदी होता है प्रस्थान। प्रस्थान का मतलब चले जाना। तो आंसर क्या होगा भाई? आंसर होगा सी, ठीक है। वैसे एक्सोडस का मतलब होता है खास तौर से बहुत सारे लोग एक साथ कहीं चले जाना, ठीक है ना, एक साथ कहीं चले जाना, तो डिपार्चर आप लिख सकते हो। एक्सोडस का मतलब एक साथ कई लोगों का कहीं चले जाना। एबंडेंस का हिंदी होता है प्रचुरता, अधिकता। ट्रांजैक्शन का हिंदी जानते ही हो, लेन देन, ट्रांजैक्शन। और एंटीसिपेशन का हिंदी होता है पूर्वानुमान, ठीक है ना, पूर्वानुमान माने पहले से अनुमान। ये सारे वर्ड्स मिलेंगे, ठीक है ना, स्पेलिंग भी याद रखिएगा। विलोम बताना है यानी एंटोनिम। ओपैक, ये वर्ड मैं बार बार रिपीट करूंगा क्योंकि एग्जाम में आता है। ओपैक का हिंदी क्या होता है? ओपैक का हिंदी होता है धुंधला या अपारदर्शी, जिसके आप आर पार ना देख पाओ। कोई भी चीज़ धुंधला होगा तो आर पार नहीं देख पाओगे आप, तो अपारदर्शी, ठीक है। तो इसका उल्टा पूछ रहा है ना, तो उल्टा होगा कौन सा? डी। ट्रांसपेरेंट। ट्रांसपेरेंट का मतलब होता है पारदर्शी, जिसके आप आर पार देख पाओ, तो डी होगा आंसर। वैसे पर्यायवाची पूछा होता तो बी लगाए होते, क्योंकि vague, V A G U E, vague का मतलब होता है अपारदर्शी, ठीक है ना, धुंधला, तो ये पर्यायवाची हो जाता, लेकिन पूछा था विलोम, इसलिए डी होगा। रेप्रीमेंट का हिंदी होता है डांटना, फटकारना, और वर्चू का हिंदी होता है सद्गुण। ये वर्ड याद रखिएगा, सद्गुण यानी अच्छे गुण, ठीक है। अगला क्वेश्चन है हमारा वर्चू। देखो फिर से आ गया वर्चू, इसका विलोम बताना, ध्यान देना, बहुत अच्छा क्वेश्चन आता है। वर्चू का मतलब क्या होता है? अभी मैंने बताया सद्गुण यानी अच्छे गुण। अब चार ऑप्शन से बताइए क्या हो सकता है। क्रेडिट है, डिफीट है, वाइस एंड लॉस है। आपने अक्सर सुना होगा कि वाइस वर्चू, वाइस वर्चू लोग यूज करते हैं वर्ड वाइस वर्चू। दरअसल वाइस का मतलब होता है दुर्गुण और वर्चू का मतलब होता है सद्गुण। तो उल्टा पूछा है विलोम, तो इसलिए हमारा आंसर होगा C, vice, V I C E, vice. Credit का हिंदी क्या होता है भाई? क्रेडिट का हिंदी होता है खाते में जमा कर देना, है ना, पैसा क्रेडिट हो गया, जमा हो गया। डिफीट का मतलब होता है हरा देना और लॉस का मतलब होता है घाटा, ठीक है। तो पांचवे का सी होगा। आप नोटबुक में ज़रूर लिखिएगा भाई। डिसकंटेंटेड, बहुत अच्छा वर्ड है डिसकंटेंटेड एग्जाम के लिए। हिंदी है असंतुष्ट, क्या है? जितना सुनोगे उतना ही याद होगा, ठीक है ना, रटने से नहीं याद होता है। लिख लेना जरूर, लेकिन लिखोगे तो हमेशा के लिए याद हो जाता है, कहीं ना कहीं दिमाग में छप जाता है। डिसकंटेंटेड का मतलब क्या होता है भाई? डिसकंटेंटेड का मतलब होता है असंतुष्ट, तो इसका उल्टा चाहिए ना विलोम, तो संतुष्ट। चार ऑप्शन से मर्की है, सेटिस्फाइड है, हाइड है, अनब्रेवरी है, तो आंसर होगा बी, सेटिस्फाइड, ठीक है।
संतुष्ट का उल, असंतुष्ट का उल्टा संतुष्ट। मरकी का हिंदी क्या होता है? मरकी का हिंदी होता है अंधकारमय। लिख सकते हो आप, मरकी का हिंदी होता है अंधकारमय। ब्रेवरी का हिंदी होता है बहादुरी और हाइड का हिंदी होता है छिपाना। आप जानते हो, आंसर होगा बी। अब आते हैं फिल इन द ब्लैंक्स और पी ऊपर जितना भी वर्ड पढ़ो ना उसी पर आधारित है ये। सी इज़ सो डैश, वह है इतना डैश कि शी कैन बीट एनी वन, कि वो किसी को भी पीट सकती है। वह इतना डैश है कि वो किसी को भी पीट सकती है। ट्रांसपेरेंट, पारदर्शी है वो। मरकी अंधेरक अंध अंधकारमय है। काइंड दयालु है, नहीं, आंसर होगा बी। कैलस का मतलब होता है संवेदनहीन, मतलब उसको कोई अच्छा बुरा को कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। अगर वो किसी को पीटने जाएगी और उसको ज़्यादा चोट लगे तो उसको कोई असर नहीं पड़ता, वो संवेदन मतलब हीन है, उसके अंदर कोई फीलिंग्स ही नहीं है, उसके अंदर कोई इमोशन ही नहीं है। तो she is so callous that she can beat anyone, वो इतनी संवेदनहीन है कि वो किसी को भी पीट सकती है। Gluttony is a dash not a virtue. देखो कितना बढ़िया लाइन है, अभी ऊपर मैंने हिंट भी किया था। ग्लटनी, ग्लटनी का मतलब होता है पेटूपन, यानी ज़्यादा खाना। पेटूपन, ग्लटनी का मतलब होता है पेटूपन। पेटूपन है एक डैश, न कि एक सद्गुण है। तो भाई क्या हो सकता है बताइए। तो gluttony, gluttony is a dash not a virtue. तो भाई इसका आंसर होगा हमारा, चार ऑप्शन दिया गया है, इसका आंसर होगा सी। क्यों होगा मैं आपको बता दूं कि ग्लटनी एक, ग्लटनी यानी पेटूपन एक दुर्गुण है, अच्छा गुण नहीं है, ठीक है ना। तो ग्लटनी इज अ वॉइस, यानी ग्लटनी पेटूपन एक दुर्गुण है, नॉट अ वर्चू, न कि सद्गुण, न कि एक अच्छा गुण, ठीक है। अच्छा, मेमोरेबल का हिंदी याद करने योग्य, गुड का हिंदी अच्छा, और डायलेमा का मतलब क्या होता है दुविधा। ओके, नौ नंबर देखो भाई, there was an dash when the show ended. जब जो, जब शो ख़त्म हुआ, जैसे कोई फिल्म का शो या कोई भी प्रोग्राम का शो, तो जब शो ख़त्म हुआ ना तो देयर वॉज एन डैश, तब था, क्या था भाई, एन लगा है पक्का, कोई ऐसा वर्ड होगा जो वॉवेल से शुरू होगा, डी होगा नहीं, सी होगा नहीं, ए होगा नहीं, वॉवेल माने ए ई आई ओ यू, तो बचा बी। और वैसे भी एक्सोडस का मतलब होता है बहुत सारे लोगों का एक साथ प्रस्थान करना। तो जब शो ख़त्म हुआ तो भैया क्या दिखेगा, तो भैया एक एक्सोडस ही तो दिखेगा, एक प्रस्थान दिखेगा, यानी बहुत सारे लोगों का जाना दिखेगा। तो there was an exodus when the show ended, जब शो ख़त्म हुआ तो एक एक्सोडस दिखा। बहुत अच्छा लाइन है, याद रखिएगा, ठीक है ना, बहुत मेहनत से आपको बताया जा रहा है ये सारी चीज़ें। दस नंबर, ही इज सैड, वह दुखी है।
क्यों भाई? क्योंकि ही इज़ लिविंग, क्योंकि वो जी रहा है एक डैश लाइफ, एक डैश जीवन। क्या होगा भाई? तो भाई हमारे पास तो ऑप्शन डी तो होगा नहीं, क्योंकि संतुष्ट जीवन जिएगा तो फिर उसे खुश होना चाहिए। सूटेबल जीवन जिएगा अगर उचित जीवन तो भी खुश होना चाहिए, लेकिन वो सैड है। रिव्यू का हिंदी होता है डांटना, तो डांटना जीवन अच्छा नहीं लग रहा है बोलने में। आंसर होगा ए, डिसकंटेंटेड का मतलब होता है असंतुष्ट। वह एक असंतुष्ट जीवन जी रहा है इसीलिए वह दुखी है। He is sad because he is living a discontented life. वह दुखी है क्योंकि वह असंतुष्ट जीवन जी रहा है। तो दोस्तों ये सब वर्ड याद रखिएगा, अभ्यास करिएगा बार बार, आप कभी नहीं भूलोगे। Thank you.